Hello friends, welcome back to the channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में है मोटोरोला का X40 स्मार्टफोन। दोस्तों आज के इस वीडियो में जानते हैं इसके फीचर्स के बारे में और देखते हैं इसका लुक कैसा है। तो डिस्प्ले की बात करते हैं, डिस्प्ले आपको मिलता है 6.7 इंचज़ का full H D plus OLED display आपको मिलता है। साथ ही इसमें आपको 165 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है। फ्रंट में आपको 60 मेगापिक्सल्स का कैमरा मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा रिजोल्यूशन वाला कैमरा है और वी लॉगिंग करेंगे तो काफ़ी अच्छा आपको वीडियो आउटपुट देगा। साथ ही इसमें एच डी आर टेन प्लस का सपोर्ट है और 165 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है, तो काफ़ी अच्छा स्मूथ डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाता है। एल्यूमिनियम का फ्रेम दिया गया है, साथ ही बॉटम में और टॉप में आपको स्पीकर्स देखने को मिल जाते हैं। रियर में आपको तीन कैमरा देखने को मिलते हैं, पचास प्लस पचास प्लस बारह मेगा पिक्सल्स के। प्रोसेसर की बात करें दोस्तों तो इसमें आपको स्नैपड्रैगन का लेटेस्ट एट जेन टू चिपसेट मिलता है, जो कि काफ़ी फास्ट चिपसेट है। और इसके एंटुटू स्कोर की बात करें तो 12 लाख से भी ऊपर का इसमें एंटुटू स्कोर देखने को मिल जाता है। साथ ही दोस्तों इसके रैम और स्टोरेज की बात करें तो इसमें आपको latest L P D D R five RAM देखने को मिलती है और स्टोरेज भी आपको लेटेस्ट मिलती है U F S four point zero की, जो कि काफ़ी फास्टेस्ट स्टोरेज है। जब आप दोस्तों गेम खेलते हैं तो इसमें आपको अल्ट्रा एच डी ग्राफिक्स का सपोर्ट देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी बेहतरीन है। साथ ही दोस्तों बात करें इसके रियर कैमरास की तो आपको रियर में तीन कैमरा देखने को मिल जाते हैं, पचास प्लस पचास प्लस बारह मेगा पिक्सल्स के, पचास मेगा पिक्सल्स का अल्ट्रा वाइड, पचास मेगा पिक्सल्स का वाइड और बारह मेगा पिक्सल्स का टेलीफोटो सेंसर देखने को मिल जाता है। इसके कुछ सैंपल्स आपको यहाँ दिए गए हैं, जिसमें कि आप देख सकते हैं कलर्स और कॉन्ट्रास्ट आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है और डिटेलिंग भी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को Subscribe करिएगा, ऐसे ही वीडियोज़ आपको इस चैनल पर मिलते रहेंगे। चार्जर आपको दोस्तों इन द बॉक्स 125 वाट का मिलता है, जो कि दोस्तों स्मार्टफोन को 7 मिनट्स में 50% तक का चार्ज कर देता है, ऐसा कंपनी का क्लेम है। और दोस्तों इसमें आपको एंड्रॉयड 13 मिलता है out of the box with MIUI 5.0। दोस्तों ओवरऑल ये फ़ोन काफ़ी अच्छा लगता है। इसका जो वेट है वो 199 ग्राम का है। तो ओवरऑल स्मार्टफोन काफ़ी अच्छा बनाया गया है, डिस्प्ले काफ़ी अच्छा है और इसमें आपको लेटेस्ट प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को Subscribe करिएगा। मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो में। जय हिंद।